एक नया पैसा का कुछ है सो खर्च नहीं दिया ना। एक तरफ है धोखा दे रहे हैं और दूसरी तरफ है सो कहिए कि इनको ठगने का काम कर रहे हैं। उनको तो खमियाजा भुगतना पड़ेगा हेमंत सोरेन सरकार को।
झारखंड के चुनावी माहौल में जोर आजमाइश का खेल लगातार जारी है। इंडी गठबंधन एनडीए गठबंधन को बिल्कुल तार तार करने पर जुटी हुई है, तो एनडीए गठबंधन दूसरी तरफ इंडी गठबंधन को उनकी औकात बताना चाहती है। डॉक्टर Kushwaha Shashi Bhushan Mehta एक ऐसे शिक्षाविद हैं और पांकी से विधायक हैं भारतीय जनता पार्टी के। काफी मशक्कत इन्होंने की और शिक्षा की जगत में एक बड़ा नाम भी है झारखंड में। आज हमारे साथ शशि भूषण मेहता जी हैं। सबसे पहले तो आपसे जानना चाहूंगा कि इस बार आप अपनी क्षेत्र की जनता को क्या कुछ भरोसा दिलाना चाहेंगे?
देखिए, पांकी vidhansabha का सिनेरियो ऐसा रहा है कि यहाँ पर पूर्व के ठेकेदार जो प्रतिनिधि होते थे वो उन्होंने अपने कार्यकाल में पंद्रह सालों तक इतनी दहशतगर्दी की, इतने ऐसो कहिए कि अपहरण करवाया, इतने कहिए कि हत्या करवाया, इतना ऐसे कहिए कि उनको वसूली करवाया कि उससे लोग त्रस्त थे और, और त्रस्त से छुटकारा पा करके भारतीय जनता पार्टी को विजय दिलाने का दो हज़ार उन्नीस में काम किया है। और उसी के रास्ते पर अभी भी पांकी vidhansabha की जनता चल रही है। यहाँ पर जो अमन चैन है सो कायम हुआ है, जो यहाँ पर लोगों में शांति है, अपने अपने तरीके से व्यवसाय कर रहे हैं, धंधा कर रहे हैं, सारा कुछ अपने शांतिपूर्ण तरीके से कर रहे हैं। तो ये यही कारण है कि आज पांकी vidhansabha हमेशा ये कि जो रहा है कांग्रेसियों का गढ़ रहा था और ये पहली बार यहाँ पर कमल का फूल खिला है और कमल का फूल इनके दहशतगर्दी के कारण फूला है, खिला है और इनके कहिए कि दबंगता के कारण, इनके कहिए कि ये अपहरण और लूट के कारण सो ये हुआ है। यही अभी दोहराएगी जनता यहाँ।
चलिए चलिए मेहता जी, आपने कांग्रेसी कालखंड की बात कही और ये भी कहा कि पूर्व प्रत्याशी जो थे वो किस तरीके का एक भय और आतंक का माहौल बनाए हुए थे। लेकिन एक बात बताइए, जिस तरीके से हेमंत सोरेन की सरकार ने जो आधी आबादी के लिए और युवाओं के लिए जो कार्य किया है, कहीं ना कहीं उसके मद्देनजर बीजेपी हांफती हुई दिखाई पड़ रही है। इन परिस्थितियों में आखिर शशि भूषण मेहता जी दोबारा जीत का दोहरा शतक कैसे लगाएंगे?
देखिए, जहाँ तक इस हेमंत सोरेन सरकार जी की बात है, आप आधी आबादी की बात कर रहे हैं और युवाओं की बात, तो ये तो कहिए कि आधी आबादी को इन्होंने अपने घोषणा पत्र में कहा था कि हम दो हज़ार रुपया महीना चूल्हा खर्चा देंगे, और ये पाँच अंठावन महीने तक इन्होंने एक नया पैसा का कुछ ऐसो खर्च नहीं दिया, न ऐसो कहिए कि इनको सुधी ली। अब अंठावन महीना के बाद उनसठवां महीना हुआ, साठवां महीना होने जा रहा है, तब ऐसो ये इन्होंने ऐसो कहिए कि एक हज़ार रुपया करके उनको देने का काम किया, जबकि ऐसो ये वृद्धा पेंशन और के जितना लोगों का था वो पैसा को ऐसो लौट ये हटा के ट्रांसफ़र करके किया, और कहिए कि ये दूसरे फंड के राशि को ट्रांसफ़र करके किया। और जिससे कि वृद्धा आज भी हम ऐसे पथरई गए थे, वृद्धा बोल रहे थे, बुजुर्ग हैं अस्सी साल के, दुबे जी बता रहे थे कि हमारा पैसा ऐसो काहे नहीं मिल रहा है, हम तो ये, ये हेमंत सोरेन है सो काहे ऐसो ये नौजवान महिला को दे रहे हैं, हम लोग बूढ़ा बूढ़ी को नहीं दे रहे हैं। तो ये तो खैर कि ये कि एक तरफ धोखा दे रहे हैं और दूसरे तरफ है सो कहिए कि इनको ठगने का काम कर रहे हैं। इनको तो चाहिए था, अगर ईमानदारी था तो निश्चित रूप से इनको चाहिए था कि अंठावन महीना जो है उन तमाम लोगों को अंठावन महीना का एरियर देना चाहिए था कि अंठावन दूना कितना होता है, करीब कई लाख रुपया होता है, देना चाहिए था, तो इन्होंने नहीं दिया। इसलिए ये कही आधी आबादी के साथ इन्होंने सो दगाबाजी किया, छल किया। और जहाँ तक बात रही है सो युवाओं का, इन्होंने अपने घोषणा पत्र में कहा था कि हम प्रत्येक वर्ष पाँच लाख का नौकरी देंगे और नहीं, नहीं देंगे तो या सात हज़ार रुपया बेरोजगारी भत्ता स्नातकोत्तर को और ऐसे दो हज़ार, पा-, पाँच हज़ार रुपया स्नातक को देंगे। तो उन्हें तो एक नया पैसा किसी ने दिया। नौकरी देने का वादा किया था, लेकिन ऐसे पाँच लाख गुना पाँच मतलब पच्चीस लाख देना था, लेकिन वो तो हम समझते हैं कि पाँचों हज़ार नौकरी नहीं दे पाई। जी भी एग्जाम्पन हुआ।
अच्छा मेहता जी, इसी से जुड़ा हुआ एक सवाल है। आप ही के क्षेत्र के भाजपा के कई लोगों ने एक शिकायत की है हमारे पास कि जो मैया सम्मान योजना की राशि है वो एक खास मुसलमानों को दी जा रही है, उनके परिवारों को दी जा रही है और हिंदुओं को वो राशि केवाईसी नहीं है तो ये नहीं है, इस तरीके के पचास तरह के आरोप लगा के उनके उम्मीदों को, उनके आवेदनों को खारिज कर दिया जा रहा है।
हाँ बिल्कुल।
आप क्या कहने हैं, आपके पास क्या इनपुट है?
देखिए, ये जो, जो भी है सो क्षण के बातें आई हैं वो सही है। आप देख लें इसको कि किस प्रकार से ये सरकार तुष्टिकरण के नीति अपना करके एक विशेष वर्ग को खुश करने के लिए काम करती है, और उसका उदाहरण सो गांव के गरीब को ऐसे लोग ऐसो आपको बता रहे हैं। इसमें सच्चाई है कि आप ये एक तरफ है सो कहिए कि विशेष वर्ग को है सो विशेष सुविधा देने का काम कर रही है, और दूसरे तरफ है इसको बहुसंख्यक जिसको कहिए कि सत सत सनातन धर्म के लोग हैं, हिंदू धर्म के लोग हैं, उनका ऐसे फॉर्म को रिजेक्ट करके के अब उनको ऐसे ये फेंक दिया जा रहा है। तो ये कहिए कि ये एक इस, जिस प्रकार से काम करें निश्चित रूप से इनको ऐसो आने वाले समय में वो भी वो वर्ग भी ऐसो उनको धोखा देगा। और इसको कहिए कि ये, ये एक बहुत ब-, ये जो है बहुसंख्यक है, उनको, उनको तो धोखा ऐसो मतलब कि दे रहे हैं तो उनको तो खमियाजा भुगतना पड़ेगा हेमंत सोरेन सरकार को।
चलिए, खामियाजा भुगतना पड़ेगा हेमंत सोरेन सरकार को।
क्योंकि बहुत सारी नीतियों में कुछ ऐसा है जो लोगों को टीस देती हुई दिखाई पड़ रही है, भारतीय जनता पार्टी का मानना है। अब अंतिम सवाल हम करना चाहेंगे डॉक्टर Kushwaha Shashi Bhushan Mehta जी से कि इस बार के लिए आप चुने जाएंगे तो इस जनता के लिए, पांकी की जनता के लिए आपके पास क्या प्लानिंग है?
देखिए, हमें बड़ा ही अफसोस है और बहुत ही ऐसा कहिए कि खेद है कि पांकी को अनुमंडल बनाने का जो मामला था, जिसको अनुशंसा करके डीसी और ऐसो कमिश्नर ने सरकार को भेजा और इस पर ऐसो अनुमंडल बनाने की मांग को हमने vidhansabha में कई बार रखने का काम किया, लेकिन ये सरकार जो मुख्य सचिव की अध्यक्षता में बैठक होनी थी, पाँच साल में बैठक नहीं किया और इन्होंने हमारे ये पांकी को अनुमंडल बनाने का, लोहरसी को प्रखंड बनाने का जो मामला था उसको अधर में लटका के रखा। हमारी सरकार बनेगी तो हम इसको ऐसो घोषणा कराने का काम करेंगे और जो छोटे छोटे ऐसो प्रखंड है, वह अनुमंडल है, इसको बनने से लोगों को सुविधाएं बढ़ेगी। अब ये मांग है, सब समझते हैं कि हमारा 2004 से मांग है और जनता की मांग है और इसको पूरा पूरा करने के लिए ऐसो हम काम कराएंगे। और इसके साथ साथ पीरी चाको सुंडे और जमुने का सिंचाई परियोजना जो साढ़े तीन सौ करोड़ का जो है पेंडिंग है, उसको भी हम लोग पूरा कराने का काम करेंगे, जिससे कि इन्होंने हमारे फाइल को कहिए कि इन्होंने लौटा दिया है hemant soren जी ने, विभागीय मंत्री ने, यह करके कि विधायक है वहाँ बीजेपी का, इसलिए इसको बाद में देखेंगे। अब उससे कहिए कि यहाँ पर खेत में खेतों में पानी नहीं पहुँच पाया, आ, बाकी का सो ये बाकी का बराज का मामला है, ये सब मामला सो है, इसको हम लोग ये बहुत प्रमुखता से इसको काम करवाने का काम करेंगे और लोगों के उम्मीदों पर खरा उतरने का काम करेंगे।
जी हाँ, बड़ी बात है, शशि भूषण मेहता जी ने कहा कि जो भारतीय जनता पार्टी या गैर इंडी गठबंधन के विधायक थे, अगर वो कुछ डिमांड भी रखना चाहते थे, आवेदन भी देते थे, तो हेमंत सोरेन की सरकार उसको खारिज कर देती थी कि ये हमारे फोल्डर के नहीं है, हमारे पार्टी के नहीं है। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा, लोकतंत्र का महापर्व पाँच वर्षों में एक बार आता है, आप जरूर मतदान केंद्र पर जाएं और इन सब चीज़ की राजनीति से ऊपर उठकर आप सबसे पहले मतदान करें। यह हमारी भी आपसे अपील होगी, गुजारिश होगा। कैमरा पर्सन सुरेंद्र प्रसाद के साथ ब्रजेश राय, Samachar Plus, लेस्लीगंज, पांकी।